Hello friends, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे अपने चैनल Vibha's Life में। होप करती हूँ सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। हम लोग भी अच्छे हैं। अभी देखिए शाम का बज रहा है पौने सात और आज मेरा पता नहीं क्यों इतना सर में दर्द है, इतना सर और आँख दोनों लेके दर्द हो रहा है ना, मेरा कुछ करने का मन ही नहीं कर रहा है। तो आज खाना बना रहे हैं किट्टू के पापा चूल्हा पे। वो थोड़ा सा मुर्गा लाए थे, हमको खाना नहीं, हम बोले, हमसे पूछे, हम बोले हम नहीं खाएंगे, तो भी ले आए हैं। किट्टू बोला नहीं आज बनेगा, तो अभी मुर्गा ले आए हैं, बना रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बना रहे हैं।
तो फ्रेंड्स ये देखिए मिट्टी के चूल्हे पे बना रहे हैं बाहर में। आ, थोड़ा सा ही लाए हैं बनाने के लिए। किट्टू अगर नहीं बोलता, उसको नहीं खाना होता तो नहीं लाते, क्योंकि उनको भी तेल मसाला अभी खाना नहीं है, तो वो भी बहुत कम खाएंगे। तो ये किट्टू के लिए ले आ दिए हैं और वो बोले कि चूल्हा पे ही बनाते हैं, अच्छा बनेगा कढ़ाई में। और जैसा हम बताएं, मेरा तबीयत पता नहीं क्यों आज ठीक नहीं लग रहा है। और ये लिट्टी भी हम लगा दिए हैं, उसी चूल्हा में लगा देंगे लिट्टी जब मुर्गा बन जाएगा तब। और ये चावल है, पसाएंगे अभी इसको। चावल पक चुका है, अब इसका पानी पसा देंगे। तो चावल भी हो गया मेरा, लिट्टी उसी पे आ, मुर्गा जो बनाए हैं उसी चूल्हे पे लिट्टी भी लग गया है। पांच ठो लगाए थे, ज़्यादा नहीं। और चावल भी है तो इतना में बहुत हो जाएगा, इतने में तो बच भी जाएगा। किट्टू उतना मन से लिट्टी खाता नहीं है, एक ठो खाएगा बस, उससे ज़्यादा नहीं। और अभी हम लोग जा रहे हैं खाने। तो फ्रेंड्स आज मेरा ब्लॉग बनाने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा था, वीडियो तबीयत ठीक नहीं था इसलिए बिल्कुल ही मन नहीं किया, तो हम पूरा नहीं बना पाए हैं चूल्हा पे। और इतना ख़ास बना भी नहीं रहे थे, बस थोड़ा सा बनाए हैं ऐसे ही सिंपल सादा सा। तो ये ऐसा तो हम आप लोगों के साथ कई बार शेयर किए हैं ऐसा रेसिपी, तो इसीलिए हम नहीं लिए और मेरा मन भी नहीं कर रहा था, लेटे थे और किट्टू पापा ही बना रहे थे ये बाहर में, तो अभी बना लिए हैं। तो बस हम खाना <laughs> थाली लगाने के लिए निकल उठ के मतलब आ गए हैं। अब चल रहे हैं हम लोग, खाना खाएंगे, उसके बाद थोड़ा चले चलेंगे, टहलेंगे रामलीला मैदान में खाना खाने के बाद।
सो फ्रेंड्स हम लोग आ गए रामलीला मैदान में टहलने। भाभी और हम दोनों लोग टहल रहे हैं।
मुझे तो मिला गिफ्ट।
इधर अंधेरा आ गया है।
हाँ यार अंधेरा आ गया।
हाँ अभी आ गया उजाला।
अब आया है उजाला।
तो अभी हम लोग तीन किलोमीटर टहलेंगे ना?
हाँ तीन किलोमीटर पर डे।
हम लोग का रोज शाम का तीन किलोमीटर रहता है टारगेट।
हाँ
तीन किलोमीटर घूमते हैं, हाँ फिर दस मिनट बैठते हैं, उसके बाद चलते हैं रूम पे।
टारगेट रहता है तीन किलोमीटर का, उससे ज़्यादा हम।
सो फ्रेंड्स ये है मेरा आज का छोटा सा वीडियो। अगर वीडियो पसंद आ गया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। जो नए हैं मेरे वीडियो पे देख रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके मेरे परिवार में शामिल हो जाइए। मिलते हैं आप लोगों से एक ऐसे ही अच्छे से नई ब्लॉग में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।